और उन्होंने जब ही जैसा ही स्तोत्र पढ़ना आरंभ कर दिया, कहते हैं कि वहां पैंतालीस मिनट तक स्वर्ण वर्षा हुई। और पूरे आसपास के लोग देखे कि अरे स्वर्ण की वर्षा हो रही है, भीड़ ऐसी आई, भीड़ ऐसी आई कि हर एक आदमी आता स्वर्ण को चुन लेते हुए चुन लेते हुए जाता। उन्होंने कहा ये किसने किया है? स्वामी जी का चमत्कार है। लोग आने लगे, आने लगे लोग, और उन्होंने एक एक आदमी को एक एक ब्लाउज पीस उस स्तोत्र पढ़ते हुए दिया। और वहां इतनी भीड़ जम गई कि महाराज बोलो आप क्या करना है, जिसकी को जो स्वर्ण वर्षा करवा सकता है वो कुछ भी कर सकता है, बोलो हमें क्या करना है। उन्होंने कहा कि हमारा धर्म आज डूबते हुए चला जा रहा है, मैं धर्म की स्थापना करना चाहता हूँ, एक अच्छे राजा की स्थापना करना चाहता हूँ। आज तुम्हें बताता हूँ, वही राज्य विजयनगर साम्राज्य श्री कृष्ण देवराय का हरिहर बुक्कराय का साम्राज्य हम्पी में था, जो आज किष्किंधा के नाम से जाना जाता है, और उसके स्थापन करने वाले का नाम विद्यारण्य स्वामी था। उन विद्यारण्य स्वामी ने स्वर्ण वर्षा करवाई थी और उसी तरह एक दिव्य स्तोत्र के पाठ से उन्होंने स्वर्ण वर्षा करवाकर राज्य की स्थापना की थी और वहां से कृष्णदेवराय और हम्पी विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई। उस राज्य का नाम विजयनगर साम्राज्य था। वो परंपरा चली बहुत दिनों तक। जब उससे पहले ही आदि शंकराचार्य ने चार पीठ स्थापन कर दिए थे, जो श्रृंगेरी शारदा पीठ था, उत्तरादि मठ जोशी मठ था, जगन्नाथपुरी जी का मठ था, और यहाँ द्वारकाधीश का मठ, चारों भारत के चार कोनों में चार पीठ स्थापन कर दिए थे। लेकिन जब ये पता चला कि विद्यारण्य नाम का एक युवक भुवनेश्वरी की विद्या की स्थापना करने से उसने स्वर्ण वर्षा करवाई और लोग उसके पीछे पड़े हुए हैं, तो सब लोग कहने लगे कि अगर कल आकर हमें पूछे कि आप भी स्वर्ण वर्षा करवाओ तो हमारी गति क्या होगी, हम ऐसा करते हैं उसको अपने में मिला लेते हैं। सब शंकराचार्य की पीठों ने उनको विद्यारण्य स्वामी को कहा कि तुमने जो स्वर्ण वर्षा करवा की है, तुम्हारे को भी आज आचार्य पदवी देते हैं और दक्षिण का तुम्हें भी आचार्य बनाते हैं। कहते हैं कि आज हम्पी पीठाधीश्वर जो शंकराचार्य है उसकी बयालीसवीं पीठा आज, आज बयालीसवीं पीठाधिपति है, क्योंकि इससे पहले जो पीठाधिपति थे वो मुझे अच्छी तरह जानते हैं, हमारे घर पर भी आते थे। उन्होंने चिक्कमगलूर बंगलूर के पास एक भुवनेश्वरी बहुत बड़े पहाड़ पहाड़ पर भुवनेश्वरी माता की स्थापना की थी। उस स्थापना में मैं भी गया था, ये बहुत तीस साल के पीछे की बात है। तो उनने वहां भुवनेश्वरी देवी की स्थापना की थी। कहते हैं कि उन्होंने बताया था कि हमारे इकतीसवीं पीढ़ी में एक बार वह यहाँ गोंदल से एक महाराज आए थे जो भुवनेश्वरी के ज्ञाता थे और वो ढूंढ रहे थे कि भुवनेश्वरी की साधना कैसे करनी चाहिए। और उन्होंने जब विद्यारण्य के उस पीठ पर आया जहाँ विरूपाक्ष स्वामी का मठ है, विरूपाक्ष स्वामी का बहुत बड़ा मंदिर है और भुवनेश्वरी की स्थापना थी, तो उन्होंने ये बात उनसे पूछी कि महाराज ने किस तरह सोने की वर्षा करवाई थी और राज्य की स्थापना की थी, हम वो जाना जानना चाहते हैं।
तो वहां के ताड़पत्र ग्रंथ निकालने के बाद उस Sadhana विधि को बतलाया गया और उस स्तोत्र को बतलाया गया जिस स्तोत्र के कारण उन्होंने एक विशेष राज्य की स्थापना की थी। वो करने के बाद मुझे ये तो पता नहीं था, लेकिन जो इस आज बैठे हुए महाराज है, स्वामी जी है, पीठाधीश है हम्पी के, उससे पहले के पीठाधीश हमारे घर पर आके जाते थे, उन्होंने ही बताया था कि वो तांत्रिक विद्यारण्य स्वामी के उस विरूपाक्ष हम्पी मठ में आए और उन्होंने कहा कि माँ, मेरा गोंदल राज्य मैं जहाँ से Sadhana करके आया हूँ वहाँ एकदम सूखा सूखा है, वहाँ कुछ भी नहीं रहता, यहाँ लोग भी नहीं है, मैं भी राज्य की स्थापना करना चाहता हूँ, अगर तू मेरे साथ आएगी तो मैं वहां भी अच्छे राज्य की स्थापना करूंगा, तुम्हें प्रार्थना करता हूं कि आप मेरे साथ आए। उनकी तपशक्ति और उनका विधान देखकर माता ने कहा, तू पलट के अगर नहीं देख नहीं देखता है तो मैं तेरे साथ आ रही हूँ। वो बहुत दूर तक तो आए घोड़े पे, लेकिन उन्होंने यहाँ गोंदल में आने के बाद देखा कि माता जी मेरे पीछे आ रही है या नहीं आ रही है, और उन्होंने जैसा ही पलट के देखा, माता का मैं यहाँ रुक जाती हूँ, और वो यहाँ रुकी। और वही विद्यारण्य स्वामी का गोंदल का शक्तिपीठ मुझे हम्पी स्वामी ने बैठाया बताया था कि वो यहाँ स्थापना स्थापना होते हुए माता भुवनेश्वरी वहां से यहाँ आई थी। जिस माता को आज विद्यारण्य स्वामी के बाद अगर हमारे देश में भुवनेश्वरी का शक्तिपीठ कहा जाता है तो ये गोंदल का शक्तिपीठ ही कहा जाता है। तब से मैंने निर्णय किया था कि हम एक गोंदल में शिविर बनाएंगे, उसके साथ साथ जो स्तोत्र जिस विधान को बताया गया था उस विधान को हम यहाँ संपन्न कर माता की कृपा को प्राप्त करेंगे। क्योंकि इससे पीछे मेरा एक स्वार्थ था, वो ये कि मैं nikhil chetana kendram में भी एक बहुत बड़ी गुरु जी की मूर्ति और स्थापना करना चाहता हूँ और उसके लिए करोड़ों रुपयों की जरूरत है। माँ मेरे आश्रम में भी स्वर्ण वर्षा करवा, इसलिए मैं तेरे पास आया हूँ। ये मेरा स्वार्थ है कि मैं गुरु जी का मंदिर बनाना चाहता हूँ, इसलिए माँ मुझ पर कृपा करें। और उस स्तोत्र का जो स्तोत्र इस स्तोत्र के बारे में मैं बता रहा था, उस स्तोत्र की Sadhana मैं आपसे आज करवाता हूँ, कल खड्गमाला करवाता हूँ और परसों के दिन हो सके तो कल या परसों हवन करवाता हूँ, जो एक करोड़ मंत्र जप हुआ है। तो मैंने यही सोचा कि जैसा ही मैंने संकल्प किया, मैं तो बत्तीस लाख जप होगा या नहीं होगा पांच दिन में समझा था, लेकिन एक करोड़ जप होने से मेरे को ये संतुष्टि हुई, ये प्रसन्नता हुई कि माता की कृपा मुझ पर है और मेरे गुरु मंदिर जरूर होगा। निखिल चेतना की स्थापना करना चाहता हूँ। आप सभी से निवेदन है कि हम पहले भुवनेश्वरी माता का माता की पूजा करेंगे श्री सूक्त से। उसके बाद जितने भी स्त्रियां हैं अपने हाथ में सोलह फूल रख लो। मैं उदय महाराज से पहले स्तोत्र पढ़वाता हूं, उसके बाद आप उस स्तोत्र का पाठ अगर आज इक्कीस बार जो स्तोत्र का पाठ करते हैं तो उस स्तोत्र के पाठ से आपको उस दिव्य देवता के अनुभव देवता की अनुभूति होगी। और एक विशेष मंत्र है जो इससे पहले केवल उन महाराज ने किया था जो भुवनेश्वरी माता की कृपा से। केवल उसका इक्कीस माला मंत्र जप करना है और वो मैं कल करवा देता हूँ। आज इक्कीस बार स्तोत्र पढ़ने का विधान बताता हूँ कि किस प्रकार पूजा करनी चाहिए। और माता भुवनेश्वरी की स्थापना यहाँ हमने मैंने यंत्र के साथ की है। सभी स्त्रियां जो है, अगर यहाँ के आयोजक कहते हैं तो सभी स्त्रियों के हाथ में सोलह सोलह फूल दिए जाएं, स्तोत्र का पाठ होगा। उसके बाद माता को धूप दीप नैवेद्य से यंत्र में यंत्र के पास पूजा करवा दी जाएगी। पहले पूजा संपन्न होगी और उसके बाद आप कृपा का पात्र कृपा पात्र के लिए आएंगे। स्त्रियां हो सके तो अगर गड़बड़ नहीं करते हैं, आप शांति चित्त से आते हैं तो सभी को यंत्र पे फूल चढ़ाने का मौका दूंगा। पहले स्तोत्र पाठ होगा। यहाँ के आयोजक कहना स्त्रियां जितने भी हैं वो सब लोग सोलह सोलह फूल अपने हाथ में ले लें। इसके बाद पूजा और स्तोत्र का पाठ संपन्न होगा।